हेलो भाइयों, मैं हूं दीपक देवतवाल और आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। आज मैं आपके लिए फिर से लेकर आ गया हूं एक बहुत ही उपयोगी जानकारी। जीरो बजट प्राकृतिक खेती क्या है, zero budget natural farming in Hindi. आज मैं आपको जीरो बजट की खेती के बारे में बताऊंगा, जो कि किसानों के लिए बहुत ही उपयोगी वीडियो है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देख लीजिएगा। जिन भाइयों अभी मेरे चैनल से नहीं जुड़े हुए हैं वो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारे चैनल से जुड़ जावें। चलो भाइयों स्टार्ट करते हैं। जानिए क्या है जीरो बजट प्राकृतिक खेती। हमारे देश में कई किसानों ने जीरो बजट प्राकृतिक खेती के तहत खेती करना शुरू कर दिया है और काफ़ी कम समय के अंदर ही जीरो बजट प्राकृतिक खेती हमारे देश में काफ़ी लोकप्रिय भी होती जा रही है। जीरो बजट प्राकृतिक खेती के तहत किसान केवल उनके द्वारा बनाई गई खाद और अन्य चीज़ों का प्रयोग खेती के दौरान करते हैं। जीरो बजट प्राकृतिक खेती करने में किसी भी प्रकार के रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों का इस्तेमाल करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। इस खेती के तहत उगाई गई फसल सेहत के लिए हेल्दी भी होती है, क्योंकि इन फसलों को उगाने में किसी भी प्रकार के रासायनिक का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। इस वक्त हमारे देश के कुछ राज्यों द्वारा जीरो बजट प्राकृतिक खेती को अपना लिया गया है और आने वाले समय में उम्मीद है कि ये खेती भारत के पूरे राज्यों में भी की जाने लगेगी। क्यों रखा गया जीरो बजट प्राकृतिक खेती नाम? इस तकनीकी के तहत खेती करने के लिए किसानों को बाजार से किसी भी प्रकार के केमिकल्स को खरीदने की जरूरत नहीं पड़ती, जिसके कारण जीरो बजट प्राकृतिक खेती के दौरान शून्य रुपये का खर्च आता है और इसलिए इस खेती को जीरो बजट प्राकृतिक खेती का नाम दिया गया है। हालांकि इस प्रकार की खेती करने के दौरान खाद बनाने में थोड़ा खर्चा आता है। जीरो बजट प्राकृतिक खेती एक कृषि अभ्यास है जिसमें उर्वरकों और कीटनाशकों या अन्य केमिकल तत्वों का प्रयोग किया बिना फसलों को उगाया जाता है। जीरो बजट प्राकृतिक खेती तकनीक के तहत खेती कर जो फसल उगाई जाती उनका विकास करने के लिए केमिकल की जगह प्राकृतिक खाद का ही इस्तेमाल किया जाता है और ये खाद खुद तैयार की जाती है। जीरो बजट प्राकृतिक खेती के फायदे। कम लागत लगती है। जीरो बजट प्राकृतिक खेती तकनीकी के जरिए जो किसान खेती करते हैं उन्हें किसी भी प्रकार के केमिकल और कीटनाशक तत्वों को खरीदने की जरूरत नहीं पड़ती और इस तकनीक में किसान केवल अपने द्वारा बनाई गई चीज़ों का ही इस्तेमाल केमिकल की जगह करते हैं, जिसके चलते इस प्रकार की खेती करने के दौरान कम लागत लगती है। ज़मीन के लिए फ़ायदेमंद। केमिकल और कीटनाशक तत्वों का इस्तेमाल खेती के दौरान इसलिए किया जाता है कि ताकि फसलों में किसी भी प्रकार का कीड़ा ना लगे और फसल को अच्छे से विकास हो सके। हालांकि जब किसानों द्वारा केमिकल और कीटनाशक तत्वों का छिड़काव फसलों पर किया जाता है तो इसके कारण ज़मीन के उपजाऊपन को भी नुकसान पहुंचता है और कुछ समय बाद ज़मीन पर फसलों की पैदावार अच्छे से नहीं हो पाता है। मगर जीरो बजट प्राकृतिक खेती तकनीक का इस्तेमाल किसानों द्वारा खेती के दौरान किया जाए तो उसकी मदद से ज़मीन का उपजाऊपन बना रहता है और फसलों की पैदावार अच्छी होती है।
मुनाफा ज़्यादा होता है। जीरो बजट प्राकृतिक खेती के तहत केवल खुद से बनाई गई खाद का इस्तेमाल किया जाता है और ऐसा होने से किसानों को किसी भी फसल को उगाने में कम खर्चा आता है और कम लागत लगने के कारण उस फसल पर किसानों को अधिक मुनाफा होता है। अच्छी पैदावार होती है। जीरो बजट प्राकृतिक खेती के तहत जो फसल उगाई जाती है उसकी पैदावार काफ़ी अच्छी होती है। इसलिए अगर आपको लग रहा है कि जीरो बजट प्राकृतिक खेती के तहत खेती करने से फसलों की पैदावार कम होगी तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। कैसे शुरू हुई भारत में जीरो बजट प्राकृतिक खेती? भारत में इस खेती की शुरुआत सबसे पहले दक्षिण भारत के कर्नाटक राज्य से हुई थी और धीरे धीरे ये खेती भारत के अन्य राज्यों में प्रसिद्ध होने लगी। इस खेती की शुरुआत कर्नाटक राज्य में सुभाष पालेकर ने स्टेट फार्मर्स एसोसिएशन कर्नाटक राज्य रेथा संघ और मेंबर ऑफ वा ला वाया कैम्पसिना के साथ मिलकर की थी। इस वक्त कर्नाटक के करीब एक लाख किसानों ने इस खेती की तकनीक को अपना लिया है और अनुमान है कि आने वाले समय में ये संख्या और अधिक हो जाएगी। कौन है सुभाष पालेकर? सुभाष पालेकर एक पूर्व कृषि वैज्ञानिक है और वो उन्होंने पारंपरिक भारतीय कृषि प्रथाओं को लेकर रिसर्च की हुई है। इन रिसर्च की मदद से उन्होंने जीरो बजट प्राकृतिक खेती किस प्रकार से की है, इस पर अध्ययन किया था। अध्ययन के बाद इन्हें साठ से अधिक विभिन्न भारतीय भाषाओं में जीरो बजट प्राकृतिक खेती के ऊपर किताबें लिख रखी हैं। इन सभी किताबों में जीरो बजट प्राकृतिक खेती के बारे में इन्होंने विस्तार से जानकारी दे रखी है। इन किताबों की मदद से कोई भी किसान जीरो बजट प्राकृतिक खेती की तरह से की जाती है जानकारी हासिल कर सकता है। जे डी बी एन एफ के चार स्तंभ। जीरो बजट प्राकृतिक खेती को करने के लिए नीचे बताई गई चार तकनीकों को प्रयास खेती के दौरान किया जाता है। जीवामृत जीवन मूर्ति। जीवामृता या जीवन मूर्ति की मदद से जमीन को पोषक तत्व मिलते हैं और ये एक उत्प्रेरक एजेंट के रूप में कार्य करता है, जिसकी वजह से मिट्टी में सूक्ष्म जीवों की गतिविधि बढ़ जाती है और फसलों की पैदावार अच्छे से होती है। इसके अलावा जीवामृत की मदद से पेड़ों और पौधों को कवक और जीवाणु संयंत्र रोग होने से भी बचाया जा सकता है। जीवामृत बनाने की वृद्धि। एक बैरल में 200 लीटर पानी डालें और उसमें 10 किलो ताज़ा गाय का गोबर, 5 से 10 लीटर वृद्ध गाय का मूत्र, 2 किलो पल्स का आटा, 2 किलो ब्राउन शुगर और मिट्टी को मिला दें। ये सब चीज़ें मिलाने के बाद आप इस मिश्रण को 48 घंटों के लिए छाया में रख दें। 48 घंटों तक छाया में रखने के बाद आपका ये मिश्रण इस्तेमाल करने के लिए तैयार हो गया। किस तरह से इस्तेमाल करें इस मिश्रण को? एक एकड़ ज़मीन के लिए आपको 200 लीटर जीवामृत मिश्रण की ज़रूरत पड़ेगी और किसानों को अपनी फसल को महीने में दो बार जीवामृत का छिड़काव देना होगा। किसान चाहे तो सिंचाई के पानी में इसे मिलाकर भी फसलों पर छिड़काव कर सकते हैं।
बीजामृत बीजामूर्ति, इस उपचार का इस्तेमाल नए पौधे के बीज रोपण के दौरान किया जाता है और बीजामृत की मदद से नए पौधे को जड़ों को कवक, मिट्टी पैदा होने वाली बीमारी और बीजों की बीमारियों से बचाया जाता है। बीजामृत को बनाने के लिए गाय का गोबर, एक शक्तिशाली प्राकृतिक कवकनाश, गाय मूत्र, एंटीबैक्टीरिया तरल नींबू और मिट्टी का इस्तेमाल किया जाता है। किस तरह से इस्तेमाल करें इस मिश्रण को? किसी फसल के बीजों को बोने से पहले उन बीजों में आप बीजामृत अच्छे से लगा दें। यह लगाने के बाद उन बीजों को कुछ देर सूखने के लिए छोड़ दें। इन बीजों पर लगा बीजामृत का मिश्रण सूख जाने के बाद आप इनको ज़मीन में बो सकते हैं। आच्छादन मल्चिंग, मिट्टी की नमी का संरक्षण करने के लिए, उसकी प्रजनन क्षमता को बनाए रखने के लिए मल्चिंग का सहारा लिया जाता है। मल्च प्रक्रिया के अंदर मिट्टी की सतह पर कई तरह के मटेरियल लगाए जाते हैं ताकि खेती के दौरान मिट्टी की गुणवत्ता को नुकसान ना पहुंचे। मल्चिंग तीन प्रकार की होती है, जो कि मिट्टी मल्च, स्ट्रो मल्च और लाइव मल्च होती है। स्ट्रो मल्च, खेती के दौरान मिट्टी की ऊपरी सतह को कोई नुकसान ना पहुंचाने, इसलिए मिट्टी मल्च का प्रयोग किया जाता है। मिट्टी के आसपास और मिट्टी को इकट्ठा करके रखा जाता है ताकि मिट्टी की जल प्रतिधारण क्षमता को अच्छा बनाया जा सके। स्ट्रो मल्च, स्ट्रो सबसे अच्छी मल्च सामग्री में से एक है। भूसे मल्च का उपयोग सब्जी के पौधे की खेती में अधिक किया जाता है। कोई भी किसान चावल के भूसे और गेहूं के भूसे का उपयोग सब्जी की खेती के दौरान अच्छी सब्जियों की फसल पा सकता है और मिट्टी की गुणवत्ता को भी सही रख सकता है। लाइव मल्चिंग, लाइव मल्चिंग प्रक्रिया के अंदर एक खेत में एक साथ कई तरह के पौधे लगाए जाते हैं और ये सभी पौधे एक दूसरे पौधे को बढ़ने में मदद करते हैं। उदाहरण के लिए कॉफ़ी और लौंग के पेड़ फुल सनलाइट की ज़रूरत नहीं पड़ती। वहीं गेहूं और गन्ना, बाजरा व रागी, मक्के के पौधे केवल फुल सनलाइट में ही बड़े हो सकते हैं। इसलिए लाइव मल्चिंग प्रक्रिया के अंदर ऐसे दो पौधे को एक साथ लगा दिया जाता है, जिनमें से कुछ ऐसे पौधे होते हैं जो कि कम धूप लेने वाले पौधों को अपनी छाया प्रदान कर देते हैं और ऐसे होने से पौधे को विकास भी अच्छा हो पाता है। वह पासा, सुभाष पालेकर द्वारा लिखी गई किताबों के अंदर कहा गया है कि पौधों को बढ़ने के लिए अधिक पानी की ज़रूरत नहीं होती और पौधे वह पासा यानी भाप की मदद से भी बढ़ सकते हैं। वह पासा वह स्थिति होती है जिसमें हवा अणु है और पानी के अणु मिट्टी में मौजूद होते हैं। इन दोनों अणु की मदद से पौधे का विकास हो जाता है। किस राज्य में अपनाया इस खेती को? भारत का आंध्र प्रदेश राज्य पहला ऐसा राज्य जिसने जीरो बजट प्राकृतिक खेती को पूरी तरह से अपना लिया है और साल 2024 तक आंध्र प्रदेश सरकार ने जीरो बजट प्राकृतिक खेती को हर गांव तक पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है।
इस राज्य की सरकार ने साल 2015 में सबसे पहले इस तकनीकी का प्रयोग कुछ गाँवों में किया था और जीरो बजट प्राकृतिक खेती के तहत खेती करने से इन गाँवों के किसानों को फ़ायदा भी पहुंचाया गया है, जिसके बाद इस खेती को यहाँ की सरकार द्वारा और बढ़ावा दिया गया है। इस वक्त आंध्र प्रदेश के लगभग पाँच लाख किसानों ने जीरो बजट प्राकृतिक खेती के तहत खेती करना शुरू भी कर दिया है। वहीं हाल ही में हिमाचल प्रदेश सरकार ने भी जीरो बजट प्राकृतिक खेती को अपने राज्य में बढ़ावा देने के लिए एक परियोजना शुरू कर दी है। जीरो बजट प्राकृतिक खेती के प्रसिद्ध होने के कारण अब हमारे देश में केमिकल्स का इस्तेमाल खेती के दौरान धीरे धीरे बंद होने लगा है। कई राज्य जीरो बजट प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने से भी लगे हुए हैं, ताकि उनके राज्य के किसान केमिकल्स की जगह प्राकृतिक चीज़ों का इस्तेमाल कर खेती के लिए प्रोत्साहित हो सकें। तो भाइयों, ये थी हमारी जीरो बजट प्राकृतिक खेती के बारे में कुछ जानकारी। अगर आप इस खेती के द्वारा आप करना चाहते हो तो अब मैंने जो ना तो आप भी मार्केट से सुभाष पालेकर की जीरो बजट खेती के ऊपर किताब ला सकते हैं और उससे प्राकृतिक खेती करने का तरीका ढूंढ सकते हैं। उस किताब के अंदर आपको पूरी प्रक्रियाएं बताई जाएंगी कि किस तरह आप खाद बना सकते हैं, किस तरह केमिकल बना सकते हैं। तो मार्केट में ये जीरो बजट खेती के ऊपर किताबें अवेलेबल हैं, तो आप किताब मार्केट से जाके जीरो बजट खेती के ऊपर किताब ला सकते हैं और उससे घर बैठे नुस्खे तैयार कर सकते हैं, क्योंकि इसमें इतना कोई कॉस्ट आती नहीं है। गाय का मूत्र और भी जैसे अपने गांव में थोड़ा मलमूत्र होता है, वो सारा उन सबसे ही खाद तैयार किया जाता है। तो आप वो घर पे ही तैयार कर सकते हैं और केमिकल्स केमिकल्स होते हैं स्वास्थ्य के लिए बिल्कुल हानिकारक होते हैं, तो इनसे सब्जियों को बचा सकते हैं और एक अच्छी और सुथरी फसल पा सकते हैं। तो भाइयों, आज के लिए इतना ही जानकारी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे और किसान भाई भी इसका लाभ उठा सकते हैं और इस योजना का फ़ायदा उठाएं। अगर आप अभी तक हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारे चैनल से जुड़ जावें, जिससे मैं आगे भी कोई नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँ वो सबसे पहले पहुँचे आपके पास। सब्सक्राइब के साइड में घंटे का बटन है, जिसको दबाने से आपको वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत पहुँच जाएगी, सो उसको ज़रूर दबा लीजिएगा। तो भाइयों, आज के लिए धन्यवाद।